आप सभी का मेरी YouTube चैनल पे स्वागत हैं आज हम पढ़ेंगे देन्स और फ्रेंच के बारे में हम पढ़ रहे हैं Modern History में Advent of Europeans in India जो Europeans का जो आगमन हुआ इंडिया में उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं हम Portuguese, Dutch and English के बारे में हमने लास्ट विडियो में पढ़ा था आज हम पढ़ेंगे देन्स और फ्रेंच तो ये वीडियो में आपको पूरा पार्ट्स में करवा रहे हुए पूरा टॉपिक ताकि जो है हमारी वीडियो लेंध ही ना हो ठीक है तो देन्स यो थी इंडिया में कब आए थी 1616 में ठीक है और इन्हों दे स्टेविलाइज सेटलमेंट एंड ट्रैन की वर तमिलाडू इन 1620 इन्हों ने अपनी सेटलमेंट जो है स्टेविलाइज की कहां पे ट्रैन की वर तमिलाडू इन 1620 में ठीक है फिर उसके बाद 1676 में इन्हों ने कहां पे की सेरंपूर बेंगॉल में और इसको इन्हों ने वहां पे अपना हेड़कॉर्टर भी बनाया अब मेरे पास देइन्स की बारे में इतनी सी इन्फॉर्मेशन निकली मैंने जो है दो तिन बुक्स को फॉलो करके इस पूरे इन्फॉर्मेशन निकाली है तो आप इनको अपनी नोटबुक पे ज़रू लिखे फ्रेंच इस्ट इंडिया कंपनी सिसिस्टेफ कर इस प्रेंच वाय कॉलवरट के दोरा और उस ताहिं पर किंक वैए लूज फ्रेंच फ्रेंच वहारं सूरत में हुई और 258 में हुई किस के दारा कि गई शी से traff差不多 1 16 इंडीया कंपनी कर्म हटला तोह हैं निये थेंद फ्रेंच को अगय-ट्री च्ट में शूरति में हूई और 1658 में हूई किसके द्वारा कि गई प्रेंश को कैरोन की द्वारा थिक है याद एक informação पर हुई कभ éta"? फिर है second जो इनकी factory, फ्रेंच factory stabilise हुए वो ही मसूली पत्नम आंध्रापदेश में 60-69 में हुए इनकी टाइम पे क्या हुआ कि फ्रेंच की जो पावर थी वो इंडिया में पूर्ण जिवित हुई और इनका टाइम पिरेड क्या था? इनकी प्रेंच की नीव रखी? पांडिचेरी की नीव रखी? पांडिचेरी की नीव रखी? कहां पे है ये? तमिलाडू में और कब रखी? 1673 में और इसको अपने कैपिटल भी बनाया और इनके टाइम पे क्या देखने को मिला? अंगलो फ्रेंच कंफिलिक्ट कार्नेटिक वार बार नेक्स्ट वीडियो में पड़ेंगे आज हम देन हो प्रेंच के वार नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसलिए यह topic जो है हम next video में करेंगे अगर आपको मेरी video अच्छी लगी है तो friends मेरी channel को ज़रूर subscribe करें और video को like भी करें, video को share भी करें और bell icon प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी में नई videos upload करूँ उसकी notification आप तक ज़रूर जाए और अपनी feedback जो है comment section में भी ज़रूर दें Thank you